अब होली के बाद मंगलवार को जमा होंगे नामांकन पहले चरण के उमीदवारों के पास बचेंगे सिर्फ दो दिन टिकेट के एलान के बिना फुन देलाल मारको ने भराग परचा मदर प्रदेश में लोग सभ़ा चुनाव के पहले चरण के लिए नामांकन 20 मार्च से शुरू हुआ है इसके तीसरे दिन तक 22 मार्च तक प्रदेश में नामांकन दाखिल किये गए हैं अब होली के बाद मंगलवार को नामांकन कर दाखिल किये जाएंगे इसे पहले भाजपा से बागी हुए राजिसबा सदस्य अजय प्रताप सिंग ने गोटवाना करतंद पाटी का दामन थाम लिया है और सीधी सीट से नामांकन भर दिया है वहीं शेहडो अलोक सबा सीट से कॉंग्रेस विधायक फुंदेलाल सिंग मारको ने नामांकन जमा कर पहले चरण की नामांकन की प्रक्रिया में अब मंगलवार को नामांकन भरे जा सकेंगे मंडला में शुकरवार को मुक्यमंद्री डॉक्टर मूहन यादव ने बीजेपी प्रत्याशी फगन सिंग कुलस्ते का नामांकन जमा करवाया है इस दोरान प्रदेश बीजेपी और सबावालोग सबाचेतरों को लेकर बैटक भी हुई कुलस्ते ने एक नामांकन गुरुवार को भी जमा किया था सीएम इसके पहले बुदवार को सीरी में बीजेपी प्रत्याशी जॉक्टर राजेश मिश्रा का नामांकन जमा कराने भी पहुंचे थे इदर छिंदवा को चतुरत शर्निवार के तहट अवकाश है 24 मार्च को शर्निवार का अवकाश होने के कारण नामांकर जमा नहीं होंगे 25 मार्च को होली की सर्वजने का अवकाश है खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसे किसी बड़ी और खास खबर के साथ तब तक के लिए नमश्कार हो देखते रहिए दा खबरदार नियूज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजिनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट था मांटें कैफे एंड बेकरी फॉर फास्ट फूट नियर्बाइ सुहागी बाइपाश